हलो फ्रेंज वेलकम बैक तो मैं यूटूब चैनल फ्यूचर विट्रेंडी लाफस्टार्ज तो फ्रेंज आज की वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ नेट साडी का कलेक्शन फ्रेंज जैसा की नेट साडी का फैशन पहले बहुत था और बीच में फैशन चला गया लेकिन नेट साडी का फैशन अब दुबारा ट्रेंड में आ गया है और फ्रेंस इस वीडियो में आप लोगों के साथ कुछ नेट साड़ी के इस भी शेयर करने वाली हूँ कि आप लोगों को किस तरीके की नेट साड़ी पहननी चाहिए किस तरीके की साड़ी कैसे फंक्चन में पहननी चाहिए तो फ्रेंट वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों को बता दूँ कि अगर आप लोगों को वीडियो थोड़ी सी भी हैल्पूल लगी तो वीडियो को लाइक और चेयर जरूर कर दीजेगा हमें कमेंट करके जरूर बताना कि आप लोगों को कलेक्शन कैसा लगा अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब ने किया तो कर लीजिएगा साथी साथ बेल आइकन को आल पर सेट कर लीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुचे तो चली फ्रेंस वीडियो को स्टार्ट करते हैं फ्रेंस आप लोगों को इंस्टाग्राम पेज, पेस्बुक पेज और एसे कई पेजों पर वालीबुट एक्प्रेस नेट साडी में देखने को मिल जाएंगी और पहले की नेट साडी और अब की नेट साडी में फर्क है फ्रेंस पहले की नेट साडी में ज़्यादा तक जरी वर्क वाली ही साडी देखने को मिलती थी लेकिन अब पहले की साडियों से डिफरेंट है इस वीडियो में आप लोगों को डिजाइल नेट फ्रेट वर्क वाली साडि लेन नेट की साडि विद हैवी बॉर्डर टोन वर्क वाली साडि देखने को मिल जाएगी और ऐसी कई सुंदर-सुंदर साडि देखने को मिल जाएगी महिलाएं जब भी साडि या पार्टी में जाने की या किसी भी ओकेशन में बात आती है तो सबसे पहले साडि की पहनना पसंद करती है जो कि साडि आपके लुक को और भी ज़्यादा स्टाइलिच और फैस्नेवल बना देती है प्रेंस नेट की साडि के साथ अगर आप कलर कॉमिनेशन का ध्यान रखे तो आप एक यूनिक लुक ट्रियेट कर सकती है जैसे कि नेट साडि के साथ अगर आप टीक्विन टैबरिक का बलाउज पहनती है तो आपके लुक को और भी ज़्यादा चार चांद लगा देगा लिक्विन अभी बहुत ज़्यादा ट्रेंड में भी है अगर आप नेट साडि को राद के किसी भी शादी या फंक्चन में पहनती है तो यह आपके लिए बहुत अच्छा बेस्ट आप्चन है और साड़ी भारतियों महिलाओं के सबसे फेपरिट आउट्पिट में से एक होता है साड़ी एक वर्सेटाइल आउट्पिट है जिसे महिलाएं कई अलग अलग तरीके से रैप करना पसंद करती है वैसे तो साड़ी पहनते समय तरफ रैपिंग स्टाइल के साथ ही अब एक्सपेरिमेंटल नहीं हो सकती भलकि आप उसके टैबरिक को लेकर भी थोड़ा चूजी हो सकती है फ्रेंस आप लोग साड़ी में कई तरह के खेज़ेक जैसे जिलक नेट, जॉर्जेट नेट, स्ट्रैप नेट, टैबरिक आधियर को सेलेक्ट कर सकती है इसलिए हर मेला नेट की साड़ी को ही पहनना पसंद करती है आलांकि फ्रेंद नेट के साड़ी पहनना थोड़ा सा प्रिकी हो सकता है इसमें आप लोगों को एक परफेक्ट लुक क्रेट करने के लिए चोटे मुटे टिप्स पर बहुत ज़्यादा जयान देना पड़ता है लिए में आप लोगों के साथ कुछ टिप्स शेय करूंगी जिसे फॉलो करने से आप नेट के साड़ी में और भी ज़्यादा खुबसूरत लगने वाली है टिप नमबर वन नेट के साड़ी में आपका लुक में पल्लू पर डिपैंड करता है वैसे तो आप लोग हर साड़ी के साथ पल्ले पर लेट बनाती होंगी लेकिन जब भी आप नेट के साड़ी पैने तो इसके साथ ओपन पल्ला लुक ये रखना चाहिए कभी भी नेट साड़ी के साथ लेट बनाने की गलती ना करें जो कि इससे आपका पूरा लुक वेकार लगने लगता है पर आप लोग लेट साड़ी पैनती है तो आप लोगोंको वो लुक नहीं मिलेगा जो ओपन पल्ले में मिलता है पेंस अगर आप ओपन पला रखती हैं तो आपके लुक और खुबसूरती को और भी ज़्यादा निकर का सामने लाता है इसलिए आपको इसे बहुत अधिक विबिलिंग तरीके से पहनने की तरुद नहीं होती है इसलिए अगर आप नेट के साड़ी पहनती हैं और उसे हाइलाट करना चाहती हैं तो सबसे बेस्ट आप्चन हैं आप अपने एक्सेसरी और मेकप को मिनिमल रखा जाएं तो इससे साड़ी का लुक और भी ज़्यादा उबर के आता है नमबर फोग जब आप नेट के साड़ी पहनती हैं तो सबसे मेन होता है और इंपोर्टेंट भी होता है पेटी कोट इसके साथ आप लोग कॉटन फैबरिक का पेटी कोट नहीं वेयर कर सकती हैं इसलिए फ्रेंट्स कोशिश करें कि आप लोग नेट साड़ी के नीचे उल्वाट